अस्सलाम आलेकुम स्टुडेंट्स आज हम स्टडी करेंगे फाहिलम पॉरिफेरा के जनल करेक्टरिस्टिक्स क्लासिफिकेशन, सैल टाइप्स, बोडिवाल और स्केलेटिन को तो सबसे पहले इसके जनल करेक्टरिस्टिक्स को देखते हैं पॉरिफेरा का मतलब होता है पॉर्स बेरिंग पॉर्स और फेरन का मतलब बेरिंग तो ऐसे और्गनिजम जिनकी बॉड़ी में पॉर्स होते हैं उनको हम प्लेस करते हैं फाहले हम पॉरिफेरा के अंदर अब यह हमारे पास है प्रामेली मेरीन और्गनिजम्स मतलब ज्याद भी हो सकता है कि वो हमारी arms को फिल कर दे अब यह हमारे पास है asymmetrical मतलब कि कोई भी central axis नहीं है कोई भी symmetry by radial radial या फिर जो bilateral symmetry वो शो नहीं करते और three cell types हैं हमारे पास spinacocytes, mesenchyme cells और chanocytes अचा आपको कुछ इस बुक पर यह figure मिलेगी कि यह asymmetrical या फिर radial symmetry जो हम शो कर सकते हैं लेकिन असल में ऐसा नहीं है इनमी कोई भी species इस तरह की नहीं है जो radial symmetry शो करें तो इस जासे हम इनको कहेंगे कि यह asymmetrical ही है वो थ्री cavity present है फिर भी इन्होंने filter feeding ही करनी है अगर cavity या spongosil present नहीं है फिर भी यह filter feeding ही करते हैं कोई tissues या organs जो हैं इनकी body में present नहीं है और तरह करीबर 9,000 species जो हैं वो included है इस phylum के अदर next हम देखते हैं इनकी classification को तो यह हमें इनकी three classes है class calcaria hexactylylida और demos बंजिया सबसे पहले class calcaria को देखते हैं तो इनके जो spicules होते हैं अभी जो spicules यह क्या चीज़ है यह इनका skeleton होता है साल में इसको भी अभी हम detail में देखेंगे तो इनका skeleton या फिर जो spicules होते हैं और इनमें जो है वो तीनों body farm जो है वो present होती है इसको हम next lecture में देखेंगे के एस कौन कौन सी body farm है लिए कौन और साइकोन और इसके बाद यह सारे के सारे हमारे पास आते हैं marine और इसमें आती है calcaria sponges और इसमें example आती है हमारे पास grantia की इनमें जो spicules है वो composed होती है और इस ज्यादे तर six rays होती है ठीक है यानि इनकी जो spicules होती है उनके पास six rays होती है और जो spicules है वो ज्यादे तर आपस में fuse होके एक intricate latest बनाती है लेकिन यह के intricate latest का मतलब आता है कि बहुत खूबसूरती से सजा हुआ ठीक है तो intricate latest भी बना सकती है इनकी spicules और यह काप यह ways shaped होती है इनमें जो body forms है वो आइकोन और लिकोन body forms प्रेजेंट होती है इसमें आती है हमारे पास glass sponges EU Plectella glass sponges इस वजह से इनको नाम दिया गया है क्योंकि यह काफी जादा जो है वो glass से resemble करती है मतलब देखने से जो हमें काफी जादा यह खूबसूरत नजर आती है तो काफी जादा scientist जो है वो zoologist व लेकिन यह के फिलाहाल इनको हम फाइलम पौरी फिरा के अंदर ही एक class exact इनलेडा के अंदर ही study करते हैं नेक्स थर्ड हमारे पास class है class demo sponges तो demo sponges में हमारे पास आते हैं brilliantly colored sponges जिनमें needle shape यहां पर four red siliceous spike use हैं वो present होते हैं अब इनके जो spike use हैं वो silica से भी बने हो सकते हैं यहां फिर sponges से भी बने हो सकते हैं ठीक है और यहां even ऐसा भी हो सकता है कि sponges और silica दोनों ही मिलके spikeule बना रहे हूं इनमें हमारे पास है सबसे complex liocon body form और यह 1 meter तक जो है वो height और diameter में हो सकते हैं इनमें ही यही एक class है जिसके अंदर एक family है जो fresh water sponges की है spongility और bath sponges भी इसी में आते हैं kliona और spongy ला अब bath sponges यानिके इस तरह की यह sponges है जिनको हम humans जो है वो bathing में यूज करते हैं नेक्स हम देखते हैं इसके cell types और body wall को तो यहां पर जैसे हमने देखा three types of cells जो है वो present होते हैं pinacocytes इसके बाद हमारे पास आते हैं mesenkind cells और तीसरे नमबर पर आते हैं chonocytes सबसे पहले हम देखते हैं pinacocytes को तो यह हमारे पास thin flat cells मतलब काफी ज़्यदा पतले cells हैं जो सबसे ज़्यदा outer cells होते हैं जैसे यहां पर देख सकते हैं outer cells को हम नाम देते हैं pinacocytes का ठीक है अब यह जो pinacocytes है यह काफे ज़्यदा flexible भी होते हैं इनके flexibility की वज़ा से जो sponge की shape है वो भी change हो सकती है अब कुछ ऐसे pinacocytes हैं जो के tube like porocytes बनते हैं ठीक है वो specialized है कि उनको ह हम porocytes कहें अब जैसे यहां पर में भी शो हो यह है हमारे पास porocyte जो के tube like है और porocyte की जो opening है ठीक है उसको हम नाम देते हैं ostium का single ostium या फिर ostia का अब यह होगी हमारे पास pinacocytes के लिए जिसमें हमने देख लिया कि outer जो body surface के साथ है उनको हमने pinacocytes कहना है और वो काफर ज़्यदा flexible है और tube like porocytes के अंदर भी develop हो सकते हैं और porocyte की opening को हम नाम देते हैं ostia का जो second layer है हमारे पास pinacocytes हो जो below present होगी वो हमारे पास है jelly like layer जि यहां फिर amoeboid cells amoeboid इस वजह से हमको कह सकते हैं को कि इनकी जो shape है वो काफे ज़्यदा irregular होती है ठीक है इनको हम यह नहीं कह सकते ही कि सारे के सारे round आया सारे के सारे किसी और shape में बलके irregular shape यह शो करते हैं तो यह हो कि इनकी second layer अब यह मीजन का इमसाज है यह काफे ज़्य इसके लावा यानि skeletal elements को secrete करना जो है वो मीजन काइम सेल्स का काम हो सकता है और इसके लावा जो food and digested food को बाकी body को distribute करना भी मीजन काइम सेल्स का ही काम होता है अब मीजन काइम यहां फिर मीजो हाइल second layer होगी जिसके अंदर मीजन काइम सेल्स हमने देखी है और next तो इनर chamber को line करने वाली layer है वो हमारे पास है twinoside cells की twinosides यहां फिर color cells तो यह हमारे पास है twinosides यह अगर हम एक twinoside के structure को जो है वो बढ़ा करके देखें तो अब यह जहां यह सबसे इनर वाले cells है मतलब इनका जो काम है वो filtration के अंदर होता है अब यह हमारे पास है twinoside जिसका यहां पर एक color like जो है वो ring present है यह मिलके बनी हूँ यह माइक्रो वेलाई से ठीक है तो माइक्रो वेलाई और माइक्रो फिलेमेंट्स जो है वापस में मिल वापर वो इसके अंदर जायेगा उसके इतनी भी फूद वेलाई है वो ट्रैप होगी इस तरह जो हागे फूर वेलाई के अंदर चली जाएगी ठीक है कुछ ना कुछ ना कुछ डाजेशन यहां पर बाद में जह हम अभी इसको डाजेशन को भी देखेंगे नेक्स लाश् और इस तरह यहां पर जो कॉलर का काम है कॉलर सेल के यहां पर चैनल के काम है वह वाटर की फिल्ट्रेशन है यानि food को ट्रैप करना है यहां पर हम यहां पर इसके sponge के structure को भी सारे दुबारा से revise कर लेटे है और इस तरह कि ऑपनिनिंग में जहाँ से water एंटर होता है बोडी प्रवाइड या मीजन काइम सेल्स पड़े होते हैं पोरोसाइड जो हमारे पास पेनेकोसाइड की ही मोडिफिकेशन जो ट्यूबलाइक सेल्स इसके पास पॉंजोसील ऐसी कैविटी है अंदर ठीक है जहां पर जो है वह ओस्टियम के थूँ वाटर जो है वह एंटर होता है पोस्टियम के थूँ जो है वह वाटर इस तरह एंटर होगा और चैनोसाइड जो है वह सबसे इनर वाले सेल्स हैं और इस तरह जैसे वाटर एंटर होगा वह फोरन से चैनोसाइड के कोलर में जाएगा और जो फूड है वह सारी के सारी ट्रैप हो जागी और बाकी वाटर जहां वो सारे का सारा osculum से लीव कर जाएगा और स्पाइकिल जहां वो हमारे पास skeletal element है जो के यहां पर इस case में ameboid cell यहां पर meson-caim cell नहीं सिक्रीट करना है और यह जो मीडल वाली लियर है meso high layer उसके अंदर होता है तो student यह थी ask video अगर आपके इसमें सो कोई question अगर मुझे कमेंट के अंदर पूश सकते हैं अगर आपके वीडियो अच्छे लगए तो मजीद informative वीडियो के लिए चैनल को subscribe करें next video तक के लिए अलाफीस